है है हलो फ्रेंट सेलोगा डिश्टरी सेंटर में आपका स्वागत है आज मैं आप सब के बीच में ड्राइंग का क्यूशन एंसर लेकर आया हूँ इसमें देखिए बहु ज्यादा इंपोर्टेंट बात है और यहां पर मैंने यहां पर चलिए देखते हैं इंजिरिंग ड्राइंग में कौन-कौन से क्यूशन इंपोर्टेंट है तो मैं पहले प्रैक्टिस सेट कराने से पहले आप सब कुछ इंपोर्टेंट बाते बताना चाहता हूं जो कि आपको से अच्छे से याद करना जरूरी है उसी से ही आपके पूछे जाएंगे तो कुछ डिटेल में जो बाते हैं मैं आपको बता देता हूं और फिर उसके बाद जितनी बाते हैं वह सब प्रैक्टिस सेट में मैं साल्व लेरा दूंगा ठीक है तो यहाँ पर पहला देखिए आपको ध्यान रखना है पेंसिल के प्रकार किगोटी एग थी यह थी प्रकार होती है कहा होती है का फ्य मारे केश से öğणों को बनाने में करते हैं यहाँ पर आपके से जिदना पढ़ रहा है सिर्फ क्यूशन ही क्यूशन बन रहा है ठीक है तो यह निवन साइज में उपलब्ध होती है इसका साइज देख लिए फोर एच फाइब एच इसके बाद अगला देखिए मध्यम पेंसिल इसका परयोग देर तक संभालने के लिए संभालने के लिए किसी कागज पर ड्रैंग बनाये ही है तो इस परयोग चाहे जाता है जो कि बेख mostrar रहता है परयोग और इसमें एच टूएच टथा ड्रीच यह तीनर अपरगार की ये में पेंसिल होती अच्छर लेखन एवर डाइमेंशन लेखन लाइनों के एरो हेड बनाने में किया जाता है अच्छर लेखन में किया जाता है मध्यम पेंसिल का परियोग और डाइमेंशन लाइनों के एरो हेड बनाने के लिए मध्यम पेंसिल का परियोग किया जाता है और इसके बाद यह परीयोग बहुत ही नर्म होती है और इस पेंसिल की नोक बहुत ही नर्म होती है मालब कि एकदम बहुत ही सौव्ट होता है आप पैंसिल से इस तरह लिखेंगे जाता है ठीक है इसका परियोग बहुत तरह के आर्ट में या फिर सेडिंग करने के लिए परियोग में लाए जाता है तो नर्म पेंसिल होता है और जैसे जैसे नर्म नंबर बढ़ता है वैसे वैसे उसका सिक्का माईलब टो को यह पैंसिल टी नौक होती है उसका नर्म होते जाता है ठीक है तो इस तरह से पैंसेल हो गया है यह पहुँछ जदे इयंपॉटन थ वह क्षें दो तीन क्यूशन से पैंसिल से गरूर सें इसके बाद अगला कि महतपूर्ण बात है कि आपको ध्यान लखना है निरूपक भिन ड्राइंग पर वस्तु की लब ये लंबाई होती है एक जरूरी बात रहेंग पर इसकेल की लंबाई ब्राबर यह फार्मूला याद करना जरूरी है ड्राइंग पर स्केल के लंबाई बराबर आरेफ आरेफ आपका निरूपक भीन यहां पर है इन्टू अधिक्तम लंबाई तो यह दो फर्मूला आपको बहुत ज्यादा काम देगे ठीक है और इसके बाद देखें ड्राइंग बोर्ड के बारे मैं कुछ बताते देता हूं कंटस्ट कि लखड़ी यह व् Nich का बना हुआ होता है और यह निम्लिखित साइज में द्रैगबोत अपलफ्न होते है ब्रेशों के देंड़ में पंदरा सों इन्टू, एक हज़ार में की अधियर लोगा साज और एघ्रोऊं 500 और चफ्छ इंपॉटेंट रखना ज offered अब देखते हैं इसके बत your यहां पर देख लिए यह निम्न लिखिश में उप्लब्ध होती यहीरिज होती है ओट होती है यह सबसे बड़ी साइज की ड्रेमिंग सीट होती है यह इसकी साइज होती है और चाहिज आइज है 297 इन्टू 420 और एफ़ोर की ढ्रेंग सीट की साइज होती है 210 इन्टू 297 और एफ़ाइब की साइज होती है 148 इन्टू 210 तो इस तरह से ढ्रेंग सीट ये छे परकार के होते हैं और इसके बाद चलिया आज प्रैक्टिस सेट शुरू करते हैं इसका तो यहां बनाते समय परियोंग कियाक जिति आभी में हम लोipp देखे थे कि इसब बारएक पेंसेले होती है जो कि कठोर पेंसिल होती है तो इसका सही एंसर हो जाएगा प्रिइवाट घृणड तो इसके बाद अगला क्यूशन देखते हैं है यह दूसरा कि यह प्यांसिल अधिकतर आर्च कर identify लिए प्रयोग की जाती है तो कौन सी प्यांसिन वह जो अधिकतर आपकार के लिए पर यो कि जाती है तो आफ के लिए और कर जो और के लिए आपने अभी पढ़ा है होती है वह पेंसिल जिसका सिक्का जिसका सिक्का क्या होता है कठोर होता है नर्म होता है या फिर कैसा होता है जिसकी सेडिंग करने के लिए परयोग किया जाता है तो सेडिंग करने के लिए आप जानते हैं अभी पीछे पढ़ा आपने कि नर्म पेंसिल से ही सेडिंग किया ज एक का सभिषय के परटाना है किस परकार होते ह택जिए साधारण इसके के परकार होते हैं जिसके बाद अग्ला देखते हैं अगले क्योंकि निम पास संतमीटर अनुपाते एक मीटर की साधान इसकेल खीचो जो अधिकतम चार मीटर तक मापा जा सके और तो इसकेल पर दूरी को बताओ तो अभी मैंने पीछे एक फार्मूला बताया था निरूपक भीन में निरूपक भीन मेराबर क्या होता है तो निरुपक भीन का मान निकाल लेंगे और फिर इसकी दूरी बता रहा है तो इस तरह से इसका सही एंसर जो हो जाएगा अगला कुशन देखते हैं अगला कrostै कि कितने परकार होते है तो परकार के परकार के प्रचैप होते है इसके बाद अगला क्यूशन है तो आइसोमेट्रिक वैयू बनाने की बीधियां है कौन सी बीधियां है ले इसब बनती है जिसे बनती है या डौनो तो या ऊपर रॉक्षम से कोई नही तो इसका सही एंसर हो जाएगा इसब स hacemos हो जाएगा ऑस्ट बिंदी ने पर बनता है लंब कोड़ी पर बनादि बनाते हैं तो वस्थु का कितने दिगरी पर प्रचेप तल बनता है यह 30 डिगरी पर प्रचेप तल बनता है इसका सही आंसर जाएगा ऑप्सिन नौबर C और साथी साथ आप लोग वीडियो को लाइक करते रहें और इसके बाद सब्सक्राइब अच्छी रूप में होती है या उर्दवी रूप में खिची होती है या दोनों बिंदुओं में खिची होती है या option number D दो दिये गए बिंदुओं के बीच की नियुंतम दुरी होती है तो एक सीधी रेखा होती है दो दिये गए बिंदुओं के बीच की नियुंतम दुरी होती है ठीक है इसके बाद अगला question है यह एक सवाल है यदि किसी वस्तु की लंबा और बटे वास्तु की लंबाई हो जाएगी तो यहां इसका सही अंसर हो जाएगा एक बटे दो हो जाएगा ठीक है इसके बाद अगला क्यूशन देखते हैं अगला क्यूशन है ड्राइंग में वस्तु की लंबाई बरावर बरावर देखिए इस पेस दिया हुआ है इसमें क् ळला के वाधविक के बराबर होती है जो लग पहली बार देखे लें यह वीडियो वो मेरी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और शाथ बेल के आई ¿कन पर हैं? तो किस प्रचेप में वस्तु का सही आकार दरसाया जाता है इसके बाद देखी अगला क्यूशन है अगला क्यूशन है 36 तल के घुमने की दिशा कौन सी होती है तो 36 तरह किस तरह से घुमने की दिशा हो जाएगे तो यसका ओपसन सही हो जाएगा option number बी हो जाएगा 20 होती है ठीक्icks के बाद अगला क्युशन है cectioning रेखाओं की दूरी आपस में क्या होती है तो sectioning रेखाओं की आपस में दूरी समयन होती है इसके बाद अगला question है कौन सी फाइलस समTAL सतह बनाई जा सकती है तो कौन से पाइल समTAL सता बनाई जाती है और इसके बाद अगला क्यूशन है एक आरेक में सिर्ष ब्लॉक कहां बनाया जाता है तो इसके बाद अगला क्यूशन देखते हैं अगला क्यूशन है मीनी ड्राप्टर का उपयोग किस रूप में नहीं किया सकता है यह जाता है इसका प्रेंच कर्ब नहीं बनाए जा सकता है वह पहला किशन्हें एक अरेखन सीट पर निरमीत ग्रीड संदर्व में निरमीत सूंदर्व में निरमीत सूचना क्या सुच्थ से यह दौत कौन से सूचना समनुद होती है तो यह इसका औरक संदेख लेते हैं आरक की हिस्तित हीच विरन संद्वन औरर संसुधन तो इसका सही अंसर जो हो जाएगा ओप्सन नंबर ए हो जाएगा एक आरेखन सीट पर निर्मित ग्रीट संदर्व में आरेख की स्थिति विरण संयोजनों एवं संसोधन वह पुर्णरा गृत्ति होती है ठीक है इसके बाद अगला क्यूशन देखते हैं अगला क्यूशन भा कार में ड्रेंग सिट पाया जाता है तो महां से आप लोग यह मिला लेंगे कि कौन-कौन सा होगा तो एफोर का साइज 210 इंटू 277 है जिरो का साइज 297 है एजिरो का 297 इंटू 420 है या एवन का 420 से 594 है या एटू का 594 से 841 है तो इसका यहां पूछा किया गया है भारति मानक ब्यूरो मानक का मानक ड्रेंग सिट के आकरों का संदर्वित कौन सा है तो इसमें आप्सन नंबर ए सही है क्योंकि यह सही माफ दिया हुआ है जो कि एफोर का होता है ठीक है इसके बाद अगला क्यूशन देखते हैं अगला क्यूशन है अच्छर बनाते समय समतल रेख लाइं से दाइं और खीचा जाता है तो आप्सन नंबर ए सही हो जाएगा इसके बाद अगला क्यूशन देखते हैं अगला क्यूशन है लंभी पाइप लाइन में सही खोलने के लिए करते हैं तो लंभी पाइप लाइन में सही खोलने के लिए करते हैं तो इसका ऑप्सन द जब काप परियोग निमों में से यूनियन को खोलने के लिए करते हैं ठीक है इसके पाद अगला ulakution देखते हैं अगला दिया हुआ अभिया अंत्री की रेखा चित्र में कई परकार के अच्छर होते है तो इसका अच्छा है या फिर फिर यहां पर पर तो वह भी रोमान अच्छर के अंधर गता इसके बाद अगला एक अगला क्यूशन है कि किसी अरेक को सही रुप में समझने में इन में से क्या सहायक है ठीक है तो किसी भी आरेक को सही रुप में समझने में इन में से क्या सहायक है तो इसका आप्सन है दिमांकन आप्सन B है अरेकन उपकरण है आरेक की इस पस्ट था और यह स consuming तो इसका Olá आप्सन नंबर A हो जाएगा दिमांकर नै किसी भी हुआ हुआ है तो यह तीन हैं सरेչर के अंतरगत आते हैं कठोर पेंसिल में पेंसिल उक्रण फोर होता है 9 में क्या होता है यह नर्म पिंस्ल में आते हैं थ्री फॉर भी फाइफ भी सेवन भी यह सब नर्म पिंसिल के अंतरगत आते हैं अब मध्यम पिंसल में क्या होता है अपकाहटा हें और आसा करता हूं कि आप सबको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लोग ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए इस वीडियो को अपने दोस्तों तक पहुंचाएं सारे ग्रूप में शेयर कीजिए और मेरे चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो सब्स